नारायन शाकार हरी ने अपनी वारी के माध्यम से बताया जीवन का महत्वक क्या होता है तो वो आपके लोक और परलोग में ऐसे काम आएगा ऐसे काम आएगा जैसे किसी का बेंग में खाता है और धन उस खाते में है आवसकता पढ़ने पर बिसे जरूर पढ़ने पर कहीं नहीं भागते कहीं दिमाग नहीं दोडाते तुरन के भाई धन की जरूरत है चलो हमारा खाता बेंग में है और खाती में से पैसा निकाल के लाती है फिर कई मांगने की या हाथ भेलाने की जरूरत नहीं पड़ती है इसी प्रकार से आज मौका है वक्त है समय है आप आत्मा के लिए जो उचे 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 पदों पर आरूर है धनवान है यस मिल्ला है मान सम्मान मिल्ला है तपेश सुरी सो राजे सुरी इसी तरह से उन्होंने भी शाकर हरी परमातमा का भज़न किया होगा अबादद की होगी त्याग तपस्या की होगी उनको नारी का चोला मिला और उचे उचे पदों पर आरूर है धनबान हैं पदबान हैं अगर ऐसा न करते अगर उनका सत्य का धन सत्य के खाते में सत्य की बेंक में न होता क्यों समझ आता है बरतमान से संसकार जीवन संसकारों पर निर्भर करता है तूरत्या ये पक्का समझ है कि जीवन संस्कारों पे निर्भर करता है अतीत से बर्तमान बर्तमान से भविस अतीत का तो प्राश्चित करना ही पड़ेगा आज मौका है बक्त है समय है बर्तमान को तपस्चा बना लो आपका उज्जल भविस का निर्वान निशंदे हो जाएगा क्योंकि बर्तमान की कोख में आपका भविस चिपा हुआ है बर्तमान की कोख में आपका भविस चिपा हुआ है अगर आज अपने बर्तमान को नहीं समाल पाए तो भविस भी खराब हो जाएगा क्योंकि अच्छे करम का पड़ाम अच्छा होता है बुरे करम का वणाव बुरा होता है लिकिन मैं एक बात आपको एधान दिलाना चाहता हूँ बो क्या जैसे आपके कमरे में आपकी अलमारी में जो कुछ आपने भरा हुआ है जब खोलोगे तो बही निकलेगा जो आपने भरा हुआ है इस शरीरूपी कमरा है इस शरीरूपी अलमारी है बहुत समझना है कभी कभी परिशान हो जाते हैं अगर आपके अंताकड में लोग बसा हुआ है लोग बसा हुआ है आप जहां भी जाएंगे जहां भी बैठेंगे तो लोग ही लोग दिखाई देगा और कुछ दिखाई बहुत समझना है अगर आपके अंताकड में मोहो चिपा हुआ है तो मोहो के अलावा और कुछ आपको दिखाई नहीं देगा इसी प्रकार अगर आपके अंताकड में रोम रोम में एहम छिपा हुआ है तो एहमी एहम बरसेगा आपके पास दूसरा कुछ बरस नहीं सकता अगर बनवाद का बिस छिपा हुआ आपके अंताकड में तो जो भी आप निकालेंगे जो भी करेंगे पनवाद के तेहती करेंगे दूसरा कर ही नहीं सकते में मेरी अपना पराया बसा हुआ है रोम रोम में अंताकड में तो में मेरी अपने पराय के तेहती ही आप करोगे इससे परे कर ही नहीं सकते और जिसके अंताकड में निस्वात में डू हो जाने के कारण गाली भरी हुई है क्रोध भरा हुआ है तो वही निकालेगा दूसरा नहीं निकाल सकता लेकिन जब आप देवी सरू पादेव सरू शंत जन भक्त जन रिश्वर मुनुबर पुराना सक्ति के साथ के दौरा इमानो मंदल मिलें सद्वाना समागम के माध्धम से पुराना कचड़ा शांत रहे हो निकाल रहे हो और आज सक्ति ही सक्ति अपने हिर्दे में भर रहे हो परमात्मा की भक्ती भर रहे हो इंसानियत भर रहे हो मानपता भर रहे हो तो सोच लीजिए अगर जमाना भी आपको गाली दे तो आपके उपर असर होने वाला नहीं जहां सत्य ब्राज मान हो गया सत्य की किर्पा हो गई फिर उसे गाली गलोज फेद भाव संपरदार उस नीच गरीब अमीर का कोई असर नहीं होता है ये प्रभू परमात्मा शाकार हरी की विशेश किर्पा मानो विशेश दया मानो रहमत मानो और इसको प्राथ करने के लिए ये अब्यास कर रहे हो अब्यास करते ही रहना क्योंकि ग्यानी को ग्यानी को ग्यान से समझाया जा सकता है लोबी को नहीं एहंकारी को नहीं भेदवादी को नहीं लोबी तो लोब से समझेगा एहंकारी एहंकार से समझेगा बनवादी बनवाद से समझेगा ग्यानी को ग्यान से समझा जा सकता है लेकिन आम महाफ्रश्व कावप की बेहन बेटियों का अगमन सत्य के संग में हुआ है अपने मन मस्तिक में रख लो कभी निकल ले मन देना आप अमार दर्शन कोई आदमी नहीं कर रहा है कोई इस तरही नहीं कर रही आप अमार दर्शन श्यम वेशे तो पूरे बंभान का संचलन साकार हरी करते आए कर रहे हैं साकार हरी तरमात्मा कर रहे हैं ये दिमाग से जीवन में कभी निकाल ले मन देना के के संसार में किदर भी जाना है मार दर्शक का होना नितान तावश्चक है अम किसने किस प्रकार का मार दर्शक चुना जैसा है वो बैसा ही मार्दर्शन करेगा दूर में ही परवाश्चित किया जा चुका है ड्याक्या की जा चुकी है इसलिए आज मौंगा है बप्त है समय है मित्यानसर भेद भाव रहे मेमेरी रहे छोटा बड़ा रहे काला बोरा रहे नन्नारी रहे शाकर हरी परमात्मा के अलावा जगत में और कोई आपका मार्दर्शन नहीं कर सकता ध्याद अखना जो यहां देखने को मिलता है जो आप यहां देख रहे है शाकर हरी परमात्मा की देन है आप पर जो किर्पा की है है आप पर जो किर्पा की जा रही है आपकी हर किसी के हाथ में यही कहा जाता है कि पांच अंगली एक शीडी होती ही कहा जाता है लेक्न आप महापरसो करें कि पांच अंगली क्या सबस्वें एक हो आप महापरस जो जुदा जुदा थे जुदा जुदा बिखरे हुए थे तक्राओ था आशाकर हरी परमात्मा ने आपको एकत्रित कर दिया है एक सूत में बांग दिया है एक धागे में बांग दिया है और आपको जीवन को धंद बना दिया शद ग्यान दे कर शद कर्म करा कर आपको जीवन में क्या चाहिए और जीवन में क्या वशकता है आपने ये भी देखा होगा सुना होगा लुहे का अंग को सोता है जरासा जो मदमस्त हाती को भी कबजे में ये सुना होगा भनीबान इसी प्रकार साकर हारी परमात्मा का बच्चन कितना सुक्षम है लेकिन कितना बिसाल है आंकलन नहीं किया जा सकता शाकर हरी फरमात्मा का भचन और सेवा और ये सत्तिका अब्याश अगर आप इन तीनों सब्दों को पकड़ा और चलते रहे तो जब जरासा अंकुस्त मदमस्त हाती को कबजे में कर लेता है अगर आप ने तीनों सब्दों को पकड़ कर और करम में ढाल लिया बेभार करूप देना सुरू कर दिया निशन दे आपका जीवन नहाल हो जाएगा आप बाग बाग हो जाएगे आपका जीवन खिलव फुल की तरह हो जाएगा और चलते ही रहे तिस संसार में भी यस पाओगे और जीते जी एहसास करोगे मैसूस करोगे देखोगे कि अब मेरा भब से बेड़ा पार हो गया क्योंकि आप न नर है न नारी एक हत में सत्थ के मसाल है दोना हत में सत्थ के मसाल ले लो खुद भी प्रकास मान बनो और जिसको जरूरत है वो भी अंदकार से प्रकास मा जाएगा ये सबसे बड़ा पुन्य है इससे बड़ा कोई पुन्य जगत में न था न है न ही पुगा आं महाफ्रसों को भी पृतिछा नहीं करने पड़ती है पूरी विद्यासों के मताबिक जिन को जरूरत रही किस-किस रूपे में पृतिचा की है, त्याग तपसत्य की है और संसारिक कारे के लिए आप किस-किस के पीछे भागते हैं, पृतिचा करते हैं फिर भी उनका दर्शन नहीं होता आज के बरतमान काल में तनिकाप अंतहपन शुद्ध करते हुए और शाकर हरी परमातमंगा सत्त का साथ करें बचन मान के सत्कर्म करें तो तुरंट देवी सरूपा का दर्शन होता है देव सरूपा दर्शन होता है निश्मर-मनبر का दर्सन होता है और सुड़्गृ şunu जब जल गर्म होता है तब ही जल में ओबाल आता है इस रूप में अगर आपकी भक्ती गर्म है तो शाकार हारी परमात्मा को अपना दिब रुप पर दिब लुप का दर्सन देने में देर नहीं करते हैं ये मैंने क्यों कहा शाशन प्रसाशन के कागजों में रेजिस्टरों में फाइलें खुली है और मुझे इसी क्रिया के लिए धौल धौल पुर मुरेना गौलियर भिंड अमबा और ये बहा है और ये पूरा छेत्र दो दो तीन तीन बार इस छेत्र के महापुरसों ने बुलाया और हम भी हर कारा चौकिदार बनकर पहुंचे और वहां इन समस्त छेत्र में पूरे इलाके में मानपता बहाई चारे का संचार हुआ परमात्मा शाकार हरी की भक्ती का संचार हुआ और मानो मानो को गले लगा रहे हैं मानो मानो से प्रेम कर रहे हैं जे छेत्र को साशन प्रसाशन के कागजों में एक बहड के नाम से जाना जाता है और यहां तक जाना जाता है कि किनी ही कारों से किनी के भाई किनी के बेटे किनी के चाचा किनी के पिता किनी के ताव किनी की बहन बेटियां ऐसे कारों से निकल पड़े भटक गए जिन्हें इस बेहड में बेहड में आना पड़ा और इस बेहड में पड़े रहे हैं किने कारों से क्या-क्या उन्होंने किया क्या-क्या नहीं किया कहा भी जाता है कि मरता है तो क्या नहीं करता है अबस जो लोग अपरा जगत में मुड़े अबस उनको कहीं नयाय नहीं मिला होगा उन्हें दबाया गया होगा उनकी बेहन बेटियों के साथ अच्छा बेबार न जहां जा गए उन्हें मदद नहीं मिली उनकी सुनी नहीं गई तो उन्होंने सोच लिया कि अब इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं लेकिन आज का दौर है आज की जो इस्तिती है समस्थ जन्मानस गामी डंचलों का सोव सहरों महानगरों जहां भी आप प्रवास करते हैं खेती बाड़ी नोकरी बैपार करते हुए और शाकार हरी परमात्मा का सहरा लो आपने दुनिया में किसी का सहरा लिया मदद नहीं मिली पलट दबाया गया लूटा गया दुर्वेबहर किया गया होगा तब आपने राइफल पकड़ी होगी बंदुग पकड़ी होगी बेहर में शलांग लगाई होगी आज उस तरह मुड़ के देखने की जरूरत नहीं शाकार हरी परमात्मा का सहरा लो जो शाकार हरी परमात्मा का सहरा ले लेता है वो कभी बुरी सोच नहीं जगता बुरे करम नहीं करता बुराईयों के तरह नहीं जाता वैसनों में नहीं दूपता और भेदभाव में भी नहीं जाता वहे इंसानिय धारन करते हुए मानपता को धारन करते हुए और समझ समाज में एक खिला हुआ फूर बनने की कोशिस करता है वो किसी का बुरा नहीं चाता और नहीं बुरा करता है क्योंकि किसी को देखे ना देखे तनिक समझने का प्रयाश करेंगे आप आपकी बेहन बेटी आती हैं आपके बच्चे आते हैं छाठ छातराई हैं कि शान नोकरी करने वाले जन बैपारि जो भी हैं जिन्होंने सत्य का साथ किया और एक एक सब्द को मल लगा कर सुना ठीक से सुना करम में ढाला आज वो जीवन में उनको अभुद पूर परबरतन हो रहा है और शंशार की तोर पर भी धन धन से भी परपूर है परबार में सुख है चेन है शान्ती है और जो पुराने बेशन लगे हुए थे चाहे वो ताम सी पे हो ताम सी खादान हो जो भी बिकार हो में मेरी अपना पराया भेद भाव का बिस एहिंकार का पहाड ये सब पुछ शक्त के साथ माने से धरासरी हो चुके हैं और एक इनसान ने जन्म ले लिया है एक माना उन्हें जन्म ले लिया है जहां इनसान ने जन्म ले लिया जहां माना उन्हें जन्म ले लिया तो आपको ये भी जानकारी है मुझे महापुरसन ने जानकारी दी है कि जो विशनों में डूबे हुए थे और अब गुणों में अब गुणधार्ण किये हुए थे परवार बरबाद हो चुके थे परवार उजड़ चुके थे जब से उनों परवारों ने मन बचन करम से आज उजड़े हुए परवार आवाद हो चुके हैं उनके बच्चे भी इस्कूल जाने लगे हैं दोनों से में भोजन भी भली भाद ग्रहन करने लगे हैं अंग पर बस्त भी धाड़न कर रहे हैं और सर चुपाने को जोपड़ी भी प्राप्त हो चुकी है क्योंकि अगर नियत सावधान है तो मंजिल आसान हो जाती है और नियत सावधान नहीं कितने धनबान हो कितने पदबान हो जब गिरोगे ऐसे गिरोगे दुबारा उठना संभब नहीं होगा देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर